जैहिंड इजराइल की कमपणियें इसने एक aleg Religion को बَّनाया है मेल वेसे साफ्वीयर होते हैं जो हमारे computer में आके computer को ही नुकसान पहुंचाते हैं और कई तरह से नुकसान होता है इसी में एक नुकसान होता है जो हमारी जासूसी करते हैं तो ऐसे malware को हम लोग spyware कहते हैं तो इसमें सबसे फेमस अभी जो spyware है जो सबसे खतरनाक है वो इसराइल नहीं इसे बनाया है और इसका नाम है पेगसस पेगसस एक्चुली उड़ने वाले घोड़ा को कहा जाता है पह सब्सक्राइब के मदद से उसने कई ऐसे आतंगवादियों की सीक्रेट चीजों को पता करके आतंगवादी घटनाओं को अन्या देने से रोका है जो काफी अच्छी बात है अब यह कई किसी भी चीज के कुछ पॉजिटिव और कुछ निगेटिव एस्पेक्ट्स होते हैं मतला आपके पास एक मेल आएगा और उस पर आगर आप क्लिक करते हैं तो आटोमेटिक आपके सफ्ट्वेर को पूरे अपने अबर ले लेगा लेकिन क्या हुआ है इससे भी एक कदम आगे है अब यह लोग क्या करते हैं वाटसप पे एक मिस्ट कॉल देते हैं वह मिस्ट हो गया अब यह पेगसर्त आपके पूरी मोबाईल को देख लेगा आपके मोबाउल में क्या क्या है किसका क्वान्टेक्स नमबर MO िनयर् iley में फोटो है औडियो रेकॉड्डिंग कि सका किके हैं फिंगर लॉक लगाए है किने की बेई एधिया है ये सारा का सीर सारा चीज आपी के मोबाइल से लिए आपी का नेटवर्क करके वो भेज बेगा इसराइल या उस देख लेगा कि ही फॉल नंबर भी ट्रेकिंग पर यह भी है जब दोनों का लोकेशन देख लेता लोकेशन का माइक आन होने के वज़जे से इसका भी बात शुनाई दे रहा है इसका भी माइक न करके सारा का सारा भेज दिया इस्राइल के पास यानि NSO company के पास अब उस company ने जहां भी office बनाया है जहां database मंगाना चाहती है वहाँ हो मंगा सकती है उसको यह आपके mobile का camera भी access कर सकती है camera को on कर लेगा यह software अब अमूमें camera को on करके ना camera से जितनी भी photos खीचे रहेंगे उस gallery के तुरू उसको सारी images documents आपका भेज़ देगा आपका call लोग किसको किसको call करते इवन आप आपको पता भी नहीं चलेगा आपके number से किसी दूसरे को message भी चला जाएगा या call भी जा सकता है वहाँ पर और आपको पता ही नहीं चलेगा आप सो रहे हैं आराम से किसी को message जा रहा है किसी को email जा रहा है चैट में उसे भी hack करके भेज़ देता है कि फला नहीं आदमी का fingerprint है अब आप रहिए चाय मत रहिए वही fingerprint वहां मार देगा अगर आपका lock से भी कोई system रहेगा मान के चलिए कोई बहुत बड़ा है क्या चीज़ और है सारे चीज़ों को detail यहां से निकाला जा सकता है अब इसी में हो गया भाई साब हमारे जो पडोसी देश है यह इमरान चचा को अब इसके पास चार मोबाइल है सबसे ज़्यादे यूज करता था वह इंटरनेशनल बाते करता था या फिर बिदेशों में या फिर अपने सेना पर्मुख से इवेन अपने संसत के मंत्रियों से अलग-अलग थी और इसमें सरकार को पता चल गया था कि अगर ये एयर इस्ट्राइक करते हैं तो पलट कर पाकिस्तान की सेना जवाब नहीं देगी क्योंकि परधान मंत्रियों सेना के बीच की बात होती होगी तो पूछते होगी इमरान खान उससे सेना पर्मुख से कि स्ट्राइक क्या अब का करना है अभी नंदन यहीं पर छोड़े की नहीं छोड़े तो भारत सरकार को पहले से पता था कि उनकी उकात क्या है इसी को देखते हुए एयर इस्ट्राइक हुआ सर्जिकल इस्ट्राइक हुआ इन लोग को लगता था कि यह कस्मीर को स्वतन देश बना लें काल चले चचाप लोग का ठीक ठाक है लोग कि नहीं चले यह कोई बात नहीं इन लोग पाकिस्तान के भरों से कूदते थे पाकिस्तान इमरान खान को फोन करेंगे हम कस्मीर को बरबात कर देंगे तो इमरान ख करकार को तो पता है ने कि यह जंडू जिन के दम पर कूद रहे हैं उनका जो अपना सेना पर मुखे वो खुद इनका साथ नहीं देगा इसलिए 370 इतना इजली हटा हमको तो लगता है 370 को हटाने में उतना ही मेहनत लगा जितना के काटने में लगता है क्योंकि गवर्मेंट इसको क्या लग रहा है कि हम इन सव वाला भी बतिया लीक कर देंगे नहीं हम उसमें डर हो यार चली हम में टॉपिक में बात करते हैं दात में खोला है पधान मंत्री हो यार इलाज करा लो पीला-पीला दात लेके घूम रहा है ब्रस किया करें आप यह इस्राइल को मानेता नहीं देता था प्रस कोई देश ही नहीं है और इसकी हद थरही देखिये कि इसने अपने पास्पोर्ट में बकायदे लिखवाय था कि इस पास्पोर्ट इस वलीड पूरी दुनिया के वल्ड के लिए यह वैलिड है एकसेप्ट इसराइल को छोड़के क्योंकि हम इसराइल जानकारी का खुभिया जानकारी लिख किया गया है। आज़े हैं तब भी जाओगे अगर देश कि मानता देदो गही तो इज्जच जाएगा और देश की मानता नहीं दो गहें तो जी जाऍ लगा कि ये खुब य जानकार्य चुराईगा तो तुमहरी प्राइवेशी जाएगी तरी यार ना तुमहारे पास इज्जच है प्राइबेसी है चुप चप चिलावाई से भारत के एस्पेक्ट में इसको चीज़ों को समझते हैं कि क्या प्लस पॉइंट क्या निगेटी पॉइंट है देखिए यह जो इस्राइली कंपनी है इसके उपर वाट्सप ने एक बार केस कर दिया था कि इसने वाट्सप की जानक नहीं कर सकता है दूसरा यह काफी महंगा है एक आदमी का अगर जाच कराना है इस्पाइं करानी है तो एक करोड से जादे लगता है यह कम से कम 50 आदमी का ले देते हैं यानि 60 करोड रुपया लेते हैं तो उसमें 50 आदमी की आप जाच करा सकते हैं यह मामला भारत के सरकार के सामने भी उपठाए गया तो ऐसा नहीं है कि केवल भारत सरकार बीदेशों में भी ऐसे बहुत 40 देश बता रहा है ना इसके में थे जमाल कसोगी को सौधी अरव वालों ने मरवा दिया इसके मोबाइल को है किया गया था अब भारत सरकार का क्या कहना है भारत सरकार का यह नहीं कहना है कि हमने इसका यूज नहीं किया है और नहीं सरकार ने यह कहा है कि हमने इसका यूज किया है सरकार ने कहा है कि हमने इसका कोई भी गलत परियोग नहीं किया है मतलब सरकार इसारे-सारे में कह रही है कि हमने इसका यूज किया है आतंगबादी वगराइगी टेपिंग के लिए जो सही भी है लेकिन कुछ गलत है जो आगे बताएंगे प्रोसीजर को लेकर अब यह सही कैसे है और सरकार ने कैसे काया कि कुई सरकार में एक बहुत ही विश यूज नहीं किया है तो देखे अगर हम लोग पूरी तरह से खुला छूट देंगे तो बहुत जादे दिक्कत हो जाएगा तो आतंगवादी या देश को तोड़ने की बात करें उनके लिए ये गलत है मतलब उनके लिए ये होना चाहिए लेकिन गलत कहा हो जाता है ध्यान से समझे ये मामला अभी भले उठा है लेकिन ये मामला 2017 से 19 के बीच में दुनिया भर में 50,000 लोगों के मोबाइल पर ये सोफ्ट्वेर इस सब चीजों को भेजा गया उसकी स्पाइं कराने के लिए जिसमें से 300 नंबर इंडिया के थे अब ये 300 नंबर इंडिया के थे इसकी गहन जाच की गई इसका फोरेंसिक जाच किया गया और दो दुनिया के प्रतिष्ठित हलांकि 40 से जादे मीडिया ग्रूप है लेकिन वो प्रतिष्ठित मीडिया ग्रूप जिस पर एक वासिंगिटन पोस्ट और दा गार्जियन ये छोटे मोटे नहीं है ये भारत के 142 नंबर पर खड़े निरलज मीडिया की तरह ये लोग नहीं है कि कुछु चाप दो ये देखो ये बकरी कितनी दूबली हो गई यही वह बकरी है जो पहले हाथी थी दूबली होके बकरी हो गई ये भारत की मीडिया की तरह ये लोग नहीं करते हैं ये एक प्रतिष्ठित है दगार्जियन हो गया ये वासिंग्टन पोस्ट अलांकि बहुत सारे ले रहे हैं जो भी स्वसनी उसका कर रहा है इनका कहना है कि इंडिया में 300 लोगों में से जादे तर पत्रकार थे 40 पत्रकार थे तीन विपक्ष के नेता थे जिसमें भाईया ये राहूल गांदी भी थे दो मंत्री भी थे भाई सरकार के भी मंत्री पे भी तो मंत्रियों प पचाओ के लिए खड़े हो जाते हैं उनका कहना ही कि रही हो सकता है कि बीदेशी लोग भी करा सकते हैं क्योंकि भाईय सरकार ही ही हम सबॉस्ट 쉬 भाईया के इसन च्टाइब ही इसराइल बेचता है तो हो सकता है पाकिस्तान को鉤 बेचांगी कि उन्होंने नहीं कराया है इसको बिदेशी ओने कराया तो इंटरनेशनल कोर्ट में केस ठोग दीजे कि जिसने कराया है उसको सजा होगा क्यूंकि हम लोग तो इंटरनेशनल कोर्ट में हमारे जच साब ही है दलवीर बंड़ारी हमार लिए पॉजिटिव हो जाएका लेकिन ऐसा नहीं है कोई बीदेसी नहीं कराएगा रीजन हम आपको बताते हैं कोई बीदेसी अगर मान के चलिए हम ही लोग को पाकिस्तान की जासूसी करानी है यह चाइना की जासूसी कराएंगे तो क्या करेंगे पत्रकार का जासूसी कराएंगे कि पत्रकार कोंची नहीं चाप र हुआ है जो यह बताता है किस्पाइण भारत से हुए क्योंकि पतरकारों की जानकारी लेकि best करना legal है क्या कर सकती है क्या सहीं है यह गलत है देख़ी जरुकर के पास अधिकार है यहा किसी की tape recording कर सकती लेकिन यहां बात आती है प्रोसीजर की जब भी यह 10 ऐसी जो एजेंसी है वो किसी के भी अगर spine कर रही होती है तो उसका rule होता है कि वो अपने department के commissioner rank के अधिकारी को इसका report देती है जैसे मेरी अगर tape recording करनी है मेरी spine करनी है मेरी mobile की तो अगर सरकार चाती है कि अगस्त से सरकार को doubt है कि खांसर कर रहे है कुछ तो अगर मान के चलिए हमारी जाच करेगी तो जिस दिन से उसे जाच करना है मान के चलिए हमारे raw लग गई हमारे जाच करते हैं तो raw अपने commissioner rank के अधिकारी को लिखित में ये देगी कि भाया हम खांसर के email वगरा मतलब जितना चीज़े हैं उनको हम क्या कर रहे हैं अब क्या है उसके बाद वह हमारा trace करेगा जब उसको कुछ नहीं मिलेगा तो final closure report इनके पास लगा देगा और इनको नियम के तहत जात करना होता है कि आप personal चीज़ों को नहीं आप जो देश हित में है बस वही कीज़े इससे किसी को एतराज नहीं है और ये परती दिन करना है किसी का तो ऐसे ही होता है ये गलत नहीं है लेकिन गलत कब हो जाता है जब आप procedure ही फॉलो मत कीज़े किसी की record किसी के पिछे spying लगा दीजे नहीं किसी IB को पता है नहीं किसी को मतलब है इसका मतलब आप उससे personally दुस्मनी निकालना चाह रहे है ये चीजे गलत है अ और लीके लोगों उतने हाई रेंग तो अगर procedure follow कर रही है तो वह सई है अगर procedure follow नहीं कर रही है तो गलत है क्योंकि पुलिस भी आपको गिरफतार करने आती है तो उसके कुछ procedures होते है उसको वरेंट दिखाती है FIR आपको खिलाफ होता है तब आती है ऐसा नहीं गई चल तो जब आप गलत नहीं है, तो क्या डर रहा है? आप उसको पबलिक्ली डाल दिजे, फेंसबुक पर, कि ये मेरा जीवेल ऐड़ी है, ये फेंसबुक आइड़ी है, हम गलत नहीं है, CC अरे भाई, यहां कोई डर नहीं रहा है, बात प्राइवेसी की होती है, प्राइवेसी हमारे आर्टिकिल 21 में दिया गया है और आपको पता होना चाहिए कि हमारे संभीधान में दो सबसे परमुख आर्टिकिल है 20 और 21 जिसे राष्टपती को भी आधिकार नहीं दिया गया है कि वो इसको थोड़े देर के लिए भी रोक सके 20 और 21 में आपका प्राइवेसी बहुत मायने रखती है अगर आपको किसी गलत नहीं एक अच्छे इंसान की भी प्राइवेसी की पता चल जाएगी ने तो आप उस अच्छे इंसान को गलत बना सकते हैं मान के चले कोई हस्बेंड वाइप होना कोई अपराद थोड़ी है एक खुसाल जिंद प्राइवेसी में इंटर्फियर करके अब आप उनसे गलत काम करा सकते हैं मान के चलिए कि हस्बेंड वाइप पत्रकार थे और जैसे कि 40 पत्रकारों पर ऐसे बताए जा रहा है हला कि authentic जानकारी किसी के अपास नहीं है अब इनकी कुछ call details आपस में बात किया गई या कुछ फोटो जा गए अब बैचारे यह गलत नहीं है बट यह अपनी प्राइवेसी को बचाने के लिए इनको blackmail किया जा सकता है कैसे किसी लड़की का फोटो खीच लीजिए अब वह बैचारी आप राधी थोड़ी है लेकिन वह अपनी निजिता को बचाने के लिए आपके इसा कहां का सरवार यूज कर रहे हैं पता ही नहीं चल रहा है तो वह काफी इस पर concerned हाला कि इंडिया की गवर्मेंट इतना सब बाकि पॉब्लिक को डरने की जरुवत नहीं हम लोग का जार्च करके का मिलेगा मान के चले हमरे स्पाइं करेगी सरकार का मिलेगा PDF फाइल मिलेगा अप्लिकेशन पर कौन क्लास है बैच कोन student का PDF नहीं मिला नोट्स कहां है कौन सा schedule कहा है यूटूब पर कौन वीडियो बना यह सब तो मिलेगा और कौची मिलेगा कौची हम लोग के पास कौनों नियुयार्क का कौनों प्लानिंग है का हम लोग के पास इसम मामले के लिए छोटका फोनवा ठीक है आप देखेगा बड़े बड़े लोगों के पास ये छोटका फोनवा आप देखेंगे तो अगर आपको प्राइवेसी का बहुत ज़्यादे ध्यान रखना है तो एक इस टाइप का यूज कर सकते हैं और नहीं अगर आपको बहुत ज़्यादे डर होने का कोई खत्रा नहीं इस पर स्पाई वेर का कोई खत्रा नहीं होता है और आप कबुद्तर भीजिये कबुद्तर जा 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 कब उत्तर सुच्छा तुने यहां पर दिखिए एक कौन सी मूवी में बोलता है कि प्राइवेसी इज मित लाइक डिमोक्रेसी तो अगर आप ऑनलाइन दुनिया में आ गए है आपकी प्राइवेसी बहुत कम चांसे जेकी बच सकती है हर जगह आप कहीं न कहीं फेस्बूक खोल रहे हैं आपकी एक्टिविटीज हर जगह रेकॉर्ड होरी आप कहां जा रहे हैं सचुरा गूगला को पता रहता है वहाँ पर हर चीज तो इसमें भी ने लेकिन हाँ यह प्राइवे जो गौर्मेंट करती है प्रोसीजर के थ्रू करती है तो बहुत अच् बहुत जादे आम इंसान को डरने की जरूवत नहीं है बहुत भी आईपी लोग या फिर जो देश को तोड़ रहे हैं उनके लिए यह खत्रा है मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में जहन